Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग Social Pharmacy का चैप्टर नंबर थर्ड का लेक्चर नंबर फोर, ठीक है, जिसके अंदर आज हम लोग पढ़ने वाले हैं dietary supplements, है ना। सप्लीमेंट्स मतलब क्या होता है? कोई चीज जो हम लोग खाने के अलावा एडिशनल खाते हैं अपनी सेहत के लिए, तो सप्लीमेंट्स कहलाएंगे, ठीक है ना। तो इसके अंदर तीन चीजें पढ़ने वाले हैं हम लोग, food supplements, nutraceuticals और food druginteraction. आओ देखें जरा, समझते हैं क्या है। बेसिक बेसिक बातें, बहुत ज्यादा कुछ खास नहीं है ये भी। तो इसको स्टार्ट करते हैं हम लोग। ओके, तो डाइटरी सप्लीमेंट और फूड सप्लीमेंट दोनों का मतलब एक ही होता है, चाहे फूड सप्लीमेंट कह लो, यानी कि फूड ले रहे हैं हम लोग एक्स्ट्रा, या डाइट ले रहे हैं जो हम लोग एक्स्ट्रा, ठीक है ना। एक्स्ट्रा मतलब खाने के अलावा जो हम लोग एक्स्ट्रा चीज लेते हैं। तो कह रहा है also known as food supplement, जो डाइटरी सप्लीमेंट है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, फूड सप्लीमेंट भी बोल देते हैं। They are synthetically produced product. Mark करेंगे इस चीज को, ध्यान देंगे। कैसे प्रोडक्ट हैं ये? सिंथेटिकली, मतलब कि इंसानों के द्वारा बनाए गए हैं। हम लोग कह सकते हैं जैसे कि मान लो मल्टीविटामिन खा रहे हैं हम लोग, है ना, खाने के अलावा कोई चीज एक्स्ट्रा खा रहे हैं जिससे कि हमको न्यूट्रिएंट्स पूरी तरीके से मिल सके, तो सिंथेटिकली प्रोड्यूस्ड, ठीक है, in the form of powder, pills और लिक्विड। किस रूप में मिल सकते हैं हमको ये? पाउडर के रूप में मिलते हैं, प्रोटीन पाउडर वगैरह खाते हैं हम लोग, पिल्स दवाइयां हो सकती हैं, लिक्विड कोई एनर्जी ड्रिंक पी रहे हैं हम लोग, ठीक है ना, इस रूप में हमारे ये अवेलेबल है हमारे पास। They are made to supplement deficiency, ये बनाए गए हैं टू सप्लीमेंट की पूरा कर सकें, सप्लीमेंट दे सकें डेफिशिएंसीज, जो कमियां हैं, that a person may have from their diet, उसके खाना खाने की वजह से जो कमियां रह गई, पूरे न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल पाए, उसको पूरा करने के लिए होते हैं, या डाइट की वजह से, उसके वर्क या लाइफस्टाइल की वजह से। मतलब मान लो कोई बहुत ज्यादा एथलेटिक एक्टिविटी करता है तो नॉर्मल खाना खाने से तो जाहिर सी बात है क्या होगा, उसका वर्कआउट मतलब उस लेवल का वो एनर्जी गेन नहीं कर पाएगा, है ना। दिन भर दौड़ना तो तीन वक्त खाने से तो काम नहीं चलेगा। तो लाइफस्टाइल कई लोगों, कई बार लोगों का ऐसा होता है, वर्क कई लोगों का ऐसा होता है कि उसकी वजह से क्या होता है, जो तीन वक्त की रोटी है, तीन वक्त का खाना है, या उनके पास खाने में ही दिन भर बस आलू रोटी खाते हैं, ऐसे गांव के लोग हैं, तो वो पर्याप्त नहीं है न्यूट्रिएंट्स पूरा करने के लिए, तो हमको कुछ एडिशनल, कुछ एक्स्ट्रा लेना पड़ेगा जो कि मैन मेड होगा, ठीक है। The supplement typically contain one और more of the following. Supplement में क्या क्या हो सकता है? सप्लीमेंट इनमें से ही कोई ना कोई एक चीज होगी, ठीक है। विटामिन हो सकते हैं, मिनरल हो सकते हैं, हर्ब्स और बॉटनिकल सब्सटेंस हो सकता है, अमीनो एसिड्स हो सकते हैं, फैटी एसिड्स हो सकते हैं, एंजाइम्स एंड मच मोर। इसके अलावा बहुत सारी चीजें हैं जो हो सकती हैं। ये बड़ी कॉमन है जो हम लोग पाउडर, पिल्स या लिक्विड के रूप में जो खाते हैं हम लोग, जनरली हमारे पास क्या होते हैं, विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं।
ठीक है ना, जनरली ज्यादातर। फिर जिसको जैसी कमी है उसके हिसाब से उसको एडिशनल सप्लीमेंट दे दिया जाता है। नाउ इन एनी फॉर्म, किसी भी रूप में, कंसंट्रेट, एक्सट्रैक्ट और कॉम्बिनेशन, ठीक है ना, ये किसी भी रूप में हो सकता है, कंसंट्रेट हो सकता है, एक्सट्रैक्ट हो सकता है, किसी का निचोड़ हो सकता है या कॉम्बिनेशन हो सकता है, इन दोनों का कॉम्बिनेशन हो सकता है। It is important to note that these products are meant to supplement. ये ध्यान रखें, ये बने हैं सप्लीमेंट पूरा करने के लिए, not to replace conventional whole food. ऐसा नहीं है कि हम खाना ना खाएं इन्हीं को खाएं, ऐसा नहीं है। जो खाना खा रहे हैं उसमें जो कमियां रह गई हैं उसको पूरा करने के लिए तो हम इसको खा सकते हैं, लेकिन अपना खाने को हटा दें बस भाई या नहीं विटामिन खा लें काम हो जाएगा, ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है ना। तो साफ साफ लिखा हुआ है, it is important to note that these products are meant to supplement, ये सप्लीमेंट देने के लिए है एडिशनल, ठीक है ना, नॉट टू रिप्लेस, रिप्लेस नहीं करेंगे कन्वेंशनल होल फूड मेथड, जो हम लोग पूरा पूरा खाना खाते हैं उसको ये रिप्लेस नहीं कर सकते। Okay, who benefit from taking supplement और इंडिकेशंस, है ना, यहां पे हम लोग क्या क्वेश्चन आ सकता है, किसको फायदा होता है या क्या क्या इंडिकेशन है, यानी कि कब कब हमको इसको लेना चाहिए। तो इन्फेंट और चिल्ड्रन में विटामिन डी होता है, है ना, विटामिन डी की कमी रहती है, तो ये इंडिकेशन है कि बच्चों में दिया सकता है या किसको बेनिफिट हो सकता है, बच्चों को। Womens who may become pregnant, उसको फॉलिक एसिड दिया जाता है टैबलेट के रूप में। Pregnant women folic acid and multivitamin दिया जाता है। वीगन्स, जो वीगन्स होते हैं, वीगन समझते हो, आजकल एक नई कैटेगरी चलने लगी है। वीगन्स क्या चलने लगी है, एक नई कैटेगरी। देखो ये वीगन्स क्या होते हैं, आज एक होते हैं वेजिटेरियन, ठीक है ना, एक होता है नॉन वेजिटेरियन, और एक होता है हमारे पास क्या, वीगन कैटेगरी आ गई है, एक, एक नई कैटेगरी आ गई वीगन, ठीक है ना। तो एक्चुअली वेजिटेरियन ओके है, लेकिन आजकल ये माना जाता है कि वीगन को सबसे बेस्ट माना जाता है कि बीमारियां नहीं होती हैं। क्यों, समझते हैं, आ, ये थोड़ा सा टॉपिक है, नॉलेज के लिए समझो। वेजिटेरियन में कौन आ गए, वेजिटेबल्स, है ना, वेजिटेबल्स, ठीक है ना। और आ, इसमें दूसरी चीज क्या आती है, मिल्क या मिल्क प्रोडक्ट, यानी कि हम कह सकते हैं कि एनिमल प्रोडक्ट कह लो, है ना। मिल्क आ गया यहां पर, घी आ गया, अपना यहां पे छाछ आ गया, जो दूध वगैरह है ना, दूध छाछ, ये सब चीजें इसके अंदर आती हैं। नॉन वेजिटेरियन में क्या आ जाता है अपना, स्पेशली मीट और चिकन आ गया, जो ये लोग खाते हैं, ठीक है ना। अब वीगन क्या है, वीगन में सिर्फ और सिर्फ वेजिटेबल्स, इसमें एनिमल की, एनिमल से प्राप्त होने वाली एक भी चीज नहीं ली जाएगी, चाहे वो दूध हो, घी हो, मीट हो, चिकन हो, कुछ भी, कुछ भी नहीं लिया जाएगा। वेजिटेरियन में हम लोग मिल्क और घी को अलाउ कर देते हैं ना, लेकिन आ तो जानवरों से रहा है। तो वीगन में क्या है, ओनली वेजिटेबल, सिर्फ और सिर्फ वेजिटेबल। और कहा जाता है, और ये आजकल एक बड़ा ट्रेंड चल रहा है कि कहा जाता है कि जो जानवरों से चीजें हमको मिलती हैं वो हमको क्या करती हैं, नुकसान पहुंचाती हैं। अब जरा सोचो बात को, किसी टाइम पे हम लोग आदि मानव थे तो मांस कोई खा के जिंदा थे, बड़े ताकतवर रहा हुआ करते थे उस समय हम लोग। और आज के टाइम पर अब क्योंकि हम लोग का लाइफस्टाइल बदल गया है तो आज हम लोग इनको पचा नहीं पाते हैं, तो इनसे हम कई तरह की बीमारियां पैदा होती हैं। तो ये सब एक कॉन्सेप्ट चल रहा है। तो वीगन एक तीसरी कैटेगरी आ गई है जिसमें सिर्फ और सिर्फ प्राकृतिक चीजें, यानी कि जानवरों से दूर, एनिमल से रिलेटेड एक भी चीज नहीं मिलेगी, ठीक है, तो उनको वीगन। और जो लोग वीगन होते हैं उनमें क्या पाया गया है, विटामिन बी ट्वेल्व, कैल्शियम, क्योंकि भाई दूध से कैल्शियम काफी ज्यादा मिल जाता है, ठीक है, आयरन और जिंक, इनकी कमी हो जाती है, तो इसकी वजह से सप्लीमेंट ले सकते हैं ये लोग। Those who do not consume dairy product, देखो डेयरी प्रोडक्ट, जो डेयरी प्रोडक्ट यानी कि दूध या दूध से बने चीज, बटर, पनीर कुछ नहीं खा रहे हैं, ठीक है, उनको विटामिन डी और कैल्शियम की कमी होने की संभावना रहती है, तो वो लोग इसको एक्स्ट्रा ले सकते हैं। अडल्ट ओल्डर देन 50 ईयर, जो अडल्ट क्या है 50 साल से ज्यादा हो गए हैं, वो लोग क्या ले सकते हैं, बी ट्वेल्व और डी, ठीक है। दोज विद डार्क स्किन, जो डार्क स्किन होती है ना उनमें क्या है, विटामिन डी नहीं बनता है, विटामिन डी बनने में थोड़ी सी क्या रहती है, दिक्कत आती है। तो जो जिनकी स्किन डार्क है वो लोग क्या कर सकते हैं, विटामिन डी ले सकते हैं। तो समझ रहे हो ना यहां पर कौन कौन ले सकता है। इंडिविजुअल ऑन रेस्ट्रिक्टेड डाइट, जो डाइट जिनकी रेस्ट्रिक्ट कर दी गई है, मान लो पेट खराब है तो हैवी खाना नहीं खाना है, वो दलिया ही दलिया खा रहे हैं, दाल ही दाल पी रहे हैं, तो रेस्ट्रिक्टेड डाइट वाले मल्टीविटामिन लेंगे। स्मोकर्स, अल्कोहल डिपेंडेंट इंडिविजुअल, जो स्मोकर है अल्कोहल पे डिपेंड है, उनको भी दिक्कत रहती है, तो वो भी मल्टीविटामिन लेते हैं। Women who are pregnant, women with heavy menstrual period, ऐसी वुमेन जिनको मेंस्ट्रुअल पीरियड बहुत ज्यादा हैवी होते हैं वो लोग आयरन का सप्लीमेंट ले सकते हैं। Individual who frequently donate blood, जो लगातार ब्लड दे रहा है हर छह छह महीने में, ठीक है, as well as those with stomach and intestinal condition, उनको भी आयरन हम लोग दे सकते हैं। तो ये तमाम वो लोग हैं जिनको बेनिफिट होता है सप्लीमेंट से, या इन कंडीशंस में ये हम सप्लीमेंट्स ले सकते हैं। क्लियर है? अब बेनिफिट्स ऑफ फूड सप्लीमेंट, ऊपर ऐसे बेनिफिट्स कहीं ना कहीं हो गए, तो देखो क्या कह रहा है, rapidly supply of selected nutrient, तुरंत सप्लाई होती है, हमें वेट नहीं करना कि पचेगा, खाना खाएंगे पचेगा उसके अंदर निकलेगा, तुरंत सप्लाई होती है। Complement medication for treatment of chronic disease, कई बार कुछ डिजीज ऐसी होती हैं उनको ट्रीट करने में हमको हेल्प करती है। प्रिवेंशन ऑफ डेफिशिएंसीज, बुढ़ापे पर आते आते बहुत सारी चीजों की डेफिशिएंसी होती है, तो वहां पर हमें ये क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। तो कहीं ना कहीं जो ऊपर वाली बातें थी वही है। For people with risk of malnutrition specially in infant babies and pregnant women, जो बातें ऊपर थी उसको यहाँ डायग्राम के तौर पर समझाने की कोशिश की गई है। Some disease are linked to और caused by an increased risk of deficiency, कुछ बीमारियां जब कुछ न्यूट्रिएंट्स की कमी हो जाती है उसकी वजह से कुछ बीमारियां बन जाती हैं, तो उसको रोकने के लिए example vitamin D deficiency is linked to osteoporosis. बुढ़ापे पे आते आते क्या विटामिन डी की डेफिशिएंसी से ऑस्टियोपोरोसिस हो जाती है, हड्डियां कमजोर पड़ जाती हैं।
हड्डियां घुलना शुरू हो जाती हैं। Falls and fractures in the elderly, तो ये कहीं ना कहीं विटामिन डी की कमी की वजह से जो हो जाता है बुढ़ापे में आते आते हैं, तो हम यहाँ पे विटामिन डी का सप्लीमेंट दे सकते हैं। क्लियर है बातें? और जनरली तुम लोगों ने देखा भी होगा जब बूढ़े लोग हैं विटामिन डी अक्सर खाते हैं। तो ये सब चीजें थी यहाँ पर डाइटरी सप्लीमेंट रेगुलेशंस। अब ऐसे ही अंधाधुंध हर कोई ना लेने लगे, उसके लिए कुछ रेगुलेशंस भी है। तो dietary supplement regulation by 1994, ठीक है, dietary supplement health and education act, ठीक है, ये आया था जो इसको कंट्रोल करता है कि ऐवे ही हर कोई ना खाने लग जाए इसको। द मैन्युफैक्चरर इज रिस्पॉन्सिबल, अब कह रहा है कि यहां पर क्या है, मैन्युफैक्चरर रिस्पॉन्सिबल है फॉर इंश्योरिंग दैट, सुनिश्चित करने के लिए कि द प्रोडक्ट इज सेफ, कि जो उसका प्रोडक्ट है मल्टीविटामिन या जो भी दे रहा है वो, वो सेफ हो, अनअडल्ट्रेटेड हो, उसमें कोई मिलावट ना हो, produced with good manufacturing practice, उसको जीएमपी से प्रोड्यूस किया गया हो, and properly and truthfully marked with label, जो लेबल है उसके ऊपर प्रॉपर लगा हो, जो चीज इसके अंदर है वो इंडिकेट की हुई हो, ठीक है। Dietary ingredients have to be federally regulated and GRAS generally recognised as safe. तो जो डाइटरी इंग्रेडिएंट्स हैं वो फेडरली रेगुलेटेड होने चाहिए और GRS generally recognised as safe ये होना चाहिए उसको। तो ये कुछ सप्लीमेंट को रेगुलेट करने के लिए कुछ बातें, मतलब कुछ चीजें आई थी जिससे कि जो सप्लीमेंट अंधाधुंध कोई भी ना बनाने लग जाए, कोई बना बना के बेच रहा है ऐसा ना हो जाए, और कोई भी खा रहा है ऐसा ना हो जाए। तो ये सब चीजें कुछ रेगुलेशंस आई हमारे पास। बात समझ में आई? तो dietary supplements या food supplements, इतना ही कम, आ, उसके अंदर हमें पढ़ना है कि उसके क्या बेनिफिट्स हैं, ठीक है, और कौन लोग ले सकते हैं उसको। बात क्लियर हुई? अपने कोर्स में इतना ही है। क्लियर है बातें? अब आगे आते हैं नाउ nutraceuticals. अब मैंने यहां पर न्यूट्रास्यूटिकल, nutraceuticals पार्ट टू है, यहां पर आ, बहुत से बच्चे लोग पहुंच गए होंगे, जो लोग नहीं पहुंचे हैं वो लोग न्यूट्रास्यूटिकल फार्माकोग्नोसी चैप्टर नाइन लेक्चर वन जब डालेंगे तो उनको न्यूट्रास्यूटिकल का चैप्टर टॉपिक मिल जाएगा चैनल पर, ठीक है ना। उसको पहले डिटेल में पढ़ लें। वही चीज मैंने यहां लिख दी कि न्यूट्रास्यूटिकल की फुल डिटेलिंग अपनी किसमें है, फार्माकोग्नोसी में है। अगर वहां से ही पढ़ लोगे तो भी काम हो जाएगा। क्लियर है बातें? तो यहां पर हम लोग सिर्फ बेसिक जो यहां के हिसाब से, जो यहां के हिसाब से अपना वो है, बताता हूं मैं अभी कि न्यूट्रास्यूटिकल जो है अपने पास, ओके, तो अपना यहां पर कोर्स में सिर्फ कितनी चीजें हैं पता होंगी ये बातें आप लोगों को, मैं थोड़ा सा बता देता हूं। ये सिलेबस है मेरे पास में, वेट, नहीं सिलेबस दूसरा आ गया आई थिंक, ओके ये आ गया फर्स्ट ईयर का सिलेबस। तो देखो यहां पर क्या है हमारे पास, डाइटरी सप्लीमेंट, न्यूट्रास्यूटिकल और food supplement में इंडिकेशंस और बेनिफिट है ना, ये दो चीजें हमने जो ऊपर पढ़ी हैं, तो केवल ये दो ही चीजें अपने कोर्स में है, ठीक है। ये भी अपने कोर्स में नहीं था बट थोड़ा सा एक्स्ट्रा मैंने बताया क्या क्या बेनिफिट्स, एक ये अपने कोर्स में आ गया और इंडिकेशंस, ठीक है ना। तो इंडिकेशंस और बेनिफिट, ये दो ही चीजें अपने कोर्स में है, तो मैंने दो ही चीजें कराई हैं, उसके अलावा एक्स्ट्रा एक चीज नहीं कराई है। और मैंने पहले भी कहा है चीजें स्ट्रिक्टली क्या है, बिल्कुल सिलेबस के हिसाब से रहेंगी। तो यहां पे भी हम लोग क्या करेंगे, nutraceuticals में भी बेनिफिट्स और इंडिकेशंस पर ही फोकस करेंगे। बाकी जो एक्स्ट्रा चीजें हैं वो समझने के लिए है कि आखिर वो होते क्या हैं और क्या-क्या चीजें उसके अंदर आती हैं। और पूरी डिटेल न्यूट्रास्यूटिकल अपने आप में पूरा एक कॉन्सेप्ट फार्माकोग्नोसी में चैप्टर नंबर 9 लेक्चर नंबर 1 में हम लोग कवर करेंगे। क्लियर है बातें? तो स्टार्ट करें यहां पर, आओ देखते हैं। तो क्या कह रहा है, the term nutraceuticals combines two words. इसके अंदर दो शब्द आते हैं, nutrients which is a nourishing food. इसके दो शब्द से बना हुआ है, एक है न्यूट्रिएंट जिसका मतलब होता है नरिशिंग फूड, जो नरिश करेगा, जो हमको पोषक तत्व देगा, जिससे हमको क्या मिलेगी, हमारे न्यूट्रिएंट्स की कमी पूरी होती है। एंड फार्मास्यूटिकल का स्यूटिक्स लिया गया which is a medical drug. तो न्यूट्रिएंट और ड्रग, ऐसा न्यूट्रिएंट जो ड्रग की तरह काम करेगा, ऐसा न्यूट्रिएंट जो ड्रग की तरह काम करेगा, दैट इज कॉल्ड nutraceuticals. ठीक है ना। The name was coined by 1989 by Stephen D Felice, founder and chairman of the Foundation for Innovation in Medicine. इसके चेयरमैन थे वो, उन्होंने ये नाम पहली बार दिया था, which is an American organisation located in Cranford New Jersey. ये जो फाउंडेशन है, ये जो, अ, संस्था है, ये अमेरिका में लोकेटेड है, उसके चेयरमैन थे, उन्होंने ये नाम दिया nutraceuticals, ऐसे न्यूट्रिएंट्स जो मेडिसिन की तरह बिहेव करेंगे। क्लियर है? ठीक है। Simply nutraceuticals means nutritive plus pharmaceutical, है ना। Nutrition भी देंगे, साथ साथ में बीमारियां भी ठीक करेंगे। अब food stuff as a fortified food, fortified food हम पढ़ चुके हैं। फोर्टिफाइड क्या होता है, इसके अंदर हम लोग एडिशनल न्यूट्रिएंट्स ऐड कर देते हैं, और डाइटरी सप्लीमेंट, ठीक है ना। आप फूड स्टफ चाहे फोर्टिफाइड फूड हो या डाइटरी सप्लीमेंट है, दैट प्रोवाइड्स हेल्थ बेनिफिट्स, ठीक है ना, जो कि क्या दे रहा है हमको, हेल्थ बेनिफिट दे रहा है। सीधी सी बात है, हम लोग खाना खा रहे हैं, एक हमारी ग्रोथ प्रॉपर हो रही है, एक बात अलग होगी। अब हमको कुछ बीमारियां हैं और हमारे कुछ हेल्थ बेनिफिट्स मिल रहे हैं, वो वाली पार्ट अलग कर दिया गया। बहुत बारीक डिफरेंस है, ठीक है। तो nutraceutical is substance that is a food और इट्स पार्ट, कोई खाना या उसका हिस्सा, which provide nutritional value and other health benefit including disease prevention और हेल्थ प्रमोशन, यानी कि वो न्यूट्रिएंट्स के साथ साथ हमारी बीमारियों को भी ठीक करेगा, बीमारियां ठीक करेगा, डिजीज प्रिवेंशन या बीमारियों को रोकथाम करेगा, प्रिवेंशन बोल दिया, या हेल्थ को प्रमोट करेगा हमारी। क्लियर है? दे मे बी, क्या हो सकते हैं ये, आइसोलेटेड न्यूट्रिएंट, न्यूट्रिएंट्स अलग कर लिया जाए, डाइटरी सप्लीमेंट हो सकते हैं ये, जेनेटिकली इंजीनियर्ड फूड हो सकता है, यानी कि कहीं ना कहीं अगर मैं बड़े लेवल पर बात करूं और जेनेटिकली इंजीनियर्ड हर्बल प्रोडक्ट हो सकते हैं। तो अगर मैं बड़े लेवल पर बात करूं तो जो nutraceuticals हैं वो तुम्हारा जो हमने क्या पढ़ा, फूड सप्लीमेंट भी हो सकते हैं, ठीक है, डाइटरी सप्लीमेंट एक ही बात होगी, फूड सप्लीमेंट डाइटरी सप्लीमेंट, है ना, ये भी हो सकते हैं, genetically engineered food, fortified food, ठीक है, और जेनेटिकली इंजीनियर्ड फूड, तो हम लोग यहाँ पे या फिर इसको एक ऐसा गोला बनाए देखो समझने के लिए कि ताकि कंफ्यूजन ना हो। ओके, अब हमारे पास एक गोले के अंदर क्या आ गया, फोर्टिफाइड फूड, ठीक है। एक गोले के अंदर क्या आ गया, dietary supplements, ठीक है। एक गोले के अंदर क्या आ गया, एक गोले के अंदर क्या आ गया, जेनेटिकली इंजीनियर्ड, जेनेटिकली इंजीनियर्ड आ गया, जो जेनेटिकली बना। और एक ये गोला है, इसके अंदर तीनों है, मतलब कि ये वो पार्ट है जो हमारा क्या हो गया, nutraceuticals, वो सब फोर्टिफाइड भी हो सकता है, डाइटरी सप्लीमेंट भी हो सकता है, जेनेटिकली, जेनेटिकली इंजीनियर्ड भी हो सकता है, यानी कि जेनेटिकली जो बनाई गई है वो भी हो सकता है। तो ये तीनों कैटेगरी के फूड हो सकते हैं जो कि nutraceuticals के अंदर आ सकते हैं। क्लियर है बातें? चलें आगे। अब आगे क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन यहां पे मैंने इसलिए बता दिया क्योंकि क्लासिफिकेशन तुम्हें वहां जरूरत पड़ेगी, यहां जरूरत नहीं है। तो सिंपल सी बात बताऊं मैं, क्लासिफिकेशन से यहां पे कुछ बातें तुमको कुछ समझ में आ जाएंगी, जैसे कि केमिकल्स। देखो ट्रेडिशनल की बात करें तो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट में क्या क्या है, nutrient such as vitamins, amino acids with nutritional trends, ठीक है। अब यहाँ पे तुम्हें कुछ बातें ऐसे समझ में नहीं आएंगी, जैसे मान लो प्रोबायोटिक है, हम लोग क्या खाते हैं, दही खाते हैं, उससे पेट हमारा क्या होता है, गड़बड़ होता है तो सही हो जाता है। तो प्रोबायोटिक क्या हो गया अपना, nutraceuticals के अंदर आ जाएगा, ठीक है ना, यानी कि transformation the toxic flora of intestine into the host friendly colony. इस सब मैंने वहां डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। तो यहाँ से सिर्फ एक एग्जांपल लिया मैंने, हम लोग जो दही खा रहे हैं, हमारा पेट खराब होता है, लूज मोशन हो जाते हैं, हम लोग दही खाते हैं, उससे हमारा पेट थोड़ा सा क्या होता है, सही होता है, ठीक है ना। हम लोग क्या कर रहे हैं, गैस बनती है तो हम लोग हींग खा रहे हैं। तो ये सब चीजें किसके अंदर आती हैं, nutraceuticals के अंदर आती हैं। तो nutraceuticals में केमिकल्स हो सकते हैं, प्रोबायोटिक, प्रोबायोटिक में अपना दही वगैरह आ गया, एंजाइम्स हो सकते हैं, और नॉन ट्रेडिशनल में फोर्टिफाइड और रिकॉम्बिनेंट, ये अपना आर्टिफिशियल वाला आ गया। ये अपने क्या थे, ये अपने एक तरह से नेचुरल वाले थे, ठीक है ना। तो यहां पे क्लासिफिकेशन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ना, मैं यहां डिस्कस कर रहा हूं, सिर्फ समझाने के लिए कहा कि न्यूट्रास्यूटिकल की ये सारी वैरायटी होती है। चैप्टर 9 फार्माकोग्नोसी में जब जाओगे तो वहां इसको हम फुल डिटेल में पढ़ेंगे भी और समझेंगे भी। क्लियर है? अब फटाफट हम लोग आगे आ जाते हैं। इंडिकेशंस, कब कब हमें इस्तेमाल करना है, तो देखो कब कब इस्तेमाल कर सकते हैं। आई की हेल्थ अच्छी हो तो ल्यूटिन और जी जेंथिन खा सकते हैं। मेंटल हेल्थ के लिए फॉस्फोडाई, फॉस्फाटाइडिल सेरीन, डोकोसाहेक्सोनोइक, सोई आइसोफ्लेवोन्स, ठीक है, स्लीप इनहेंसमेंट, मेलाटोनिन। तो ये हम लोग देख सकते हैं, ये बीमारियां हैं और ये nutraceuticals हैं। कोई दो चार अपनी याद कर लो, बोन वाली याद कर लो, ठीक है, आई के लिए इस्तेमाल कर लो, ओरल हेल्थ के लिए इस्तेमाल कर लो, ये इंडिकेशन हो गया। अब देखो nutraceutical for prevention of various disease, ये प्रिवेंशन के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं। कार्डियोवास्कुलर के लिए ओमेगा थ्री फैटी एसिड, कैंसर के लिए लाइकोपिन, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट चार्ट हो गया अपने पास। डायबिटीज के लिए सोई प्रोटीन, इंफ्लामेटरी डिसऑर्डर के लिए ग्लूकोसामाइन, पार्किंसन डिजीज के लिए क्रेटिन, ओबेसिटी के लिए डाइटरी फाइबर, अल्जीमर डिजीज के लिए बीटा कैरोटीन। ठीक है, तो कहीं ना कहीं हमको कब कब इनका इस्तेमाल करना है और क्या क्या बेनिफिट मिलेंगे, जैसे कि बेनिफिट कहाँ मिल जाएगा, हार्ट के लिए बेनिफिट मिल जाएगा। तो इसी में हमारे पास इंडिकेशन और बेनिफिट्स वाले दोनों क्या आ जाएंगे, पार्ट कवर हो जाते हैं। या और दूसरी क्या कंडीशंस है जहां हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, तो इंडिकेशन वो बीमारियां जहां हम उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, बेनिफिट हमको क्या बेनिफिट मिलेगा, वो कहीं ना कहीं बातें घूम फिर के एक जैसी आ जाती हैं। तो प्रोस्टेट सपोर्ट, प्रोस्टेट के लिए टोमेटो लाइकोपिन है, इम्यूनोमॉड्यूलेटर जिनसेंग है, ठीक है, फीमेल हार्मोन सपोर्ट के लिए ब्लैक या फॉल्स यूनिकॉर्न है, डायबिटिक सपोर्ट के लिए गार्लिक या मोमोर्डिका है। तो ये इस तरीके से हमारे पास कार्डियक डिजीज के लिए अगेन क्या आ गया, गार्लिक, गार्लिक, ये अपने पास क्या आ गया, nutraceuticals. मतलब यहाँ पर एक तरह से कहीं ना कहीं जो नेचुरल हम लोग चीजें खाते हैं, लहसुन वगैरह या अपना जिनसेंग वगैरह टमाटर खाते हैं, तो वो कहीं ना कहीं एज अ nutraceuticals बिहेव कर रहे हैं। हम टमाटर खा रहे हैं लेकिन वो न्यूट्रास्यूटिकल की तरह बिहेव कर रहे हैं, तो खाना, लेकिन न्यूट्रास्यूटिकल की तरह या न्यूट्रास्यूटिकल के अंदर वो आ जाता है। तो क्या क्या इंडिकेशंस हैं या क्या क्या कंडीशंस हैं, हम लोग कब कब उसको कौन कौन सा इस्तेमाल कर सकते हैं, वो सारी बातें, या किन किन चीजों में हमको वो बेनिफिट करेगा, तो ये वो कंडीशन जिसमें बेनिफिट करेगा, ये वो इंडिकेशंस हैं जिनमें वो हमको क्या क्या ये लेना है उसके बारे में ये बातें हैं। बात समझ में आ रही है? तो कंडीशंस या बेनिफिट है ना, हमको क्या क्या बेनिफिट है, हमको कैंसर नहीं होगा, कार्डियोवास्कुलर डिजीज नहीं होंगी, इन्फ्लेमेटरी डिसऑर्डर नहीं होंगे। कौन कौन से इंडिकेशन है, कार्डियोवास्कुलर में लेना है, इन्फ्लेमेटरी डिसऑर्डर में लेना है, तो दो चीजें अपोजिट एक ही, एक ही पार्ट में कवर हो रही है। क्लियर है? तो इंडिकेशन जब बताया जाएगा तो कॉज, इंडिकेशन में कब लेना है या क्या कारण है लेने के कारण, ठीक है ना, एक तरह से कॉज, कारण, कारण बताओ कि हमें कब लेना है nutraceuticals और क्या बेनिफिट्स हैं, तो बेनिफिट्स बता दो। तो बेनिफिट्स तो वही होंगे ना जिन कारणों में लिया जाएगा वही बेनिफिट। मान लो हार्ट प्रॉब्लम में है, उसमें न्यूट्रास्यूटिकल लिया जा रहा है, तो बेनिफिट क्या हो जाएगा, हार्ट का आ जाएगा। क्लियर है बातें? आगे आते हैं। ओके, अब देखो बेनिफिट्स, उसमें बेनिफिट्स अलग से लिख दिया मैंने यहाँ पर, ठीक है। क्या हो गया, इंप्रूव ओवरऑल हेल्थ, हमारी पूरी हेल्थ को अच्छा करता है, एनर्जी देता है, रिलीव एंजाइटी, चिंता दूर करता है, मेंटल क्लैरिटी करता है, enhance sleep quality and quantity, हमारी स्लीप डिसऑर्डर को ठीक करता है, ठीक है, prevent chronic disease, drug, reduce drug craving, delay the ageing, हमारे को बूढ़ा होने से नहीं रोके, uh, बूढ़ा होना हमारा धीमा कर देता है, इंक्रीज लाइफ एक्सपेक्टेंसी, हमारी लाइफ को बढ़ाता है वो कहीं ना कहीं, support and regulate the bodily function. तो कहीं ना कहीं चाहे ऐसे लिख दो, चाहे उस बीमारियों के टर्म में लिख दो कि हार्ट को इंप्रूव करता है, ऐसे इंप्रूव करता है, चाहे ऐसे लिखो चाहे वैसे लिखो, बात बराबर है, क्लियर है बातें, बात क्लियर है। चलें आगे। तो nutraceuticals या ऊपर जो हमने चीजें पढ़ी उसमें केवल हमको क्या चीजें पर देखनी है, कोर्स में क्या है अपने इंडिकेशंस एंड बेनिफिट, बस इससे ज्यादा कुछ नहीं। इससे ज्यादा पढ़ो तो नॉलेज के लिए, याद करने के लिए केवल ये दो बातें। क्लियर है बातें। नेक्स्ट आते हैं ड्रग फूड इंटरेक्शन, है ना, ये बड़ा कॉमन है, इसके अंदर हमें सिर्फ कुछ बातें याद रखनी है और कुछ खास नहीं है। कई बार क्या होता है, हम लोग जो खाना खाते हैं उस खाने की वजह से जो दवाई हम खा रहे हैं उसके ऊपर असर पड़ जाता है। यहां रिएक्शन नहीं है बेटा, ध्यान रखना, दिस इज इंटरेक्शन। बच्चा बड़ा कंफ्यूज रहता है, ये इंटरेक्शन है, not reaction. This is not reaction, ये रिएक्शन नहीं है, ये क्या है, दिस इज इंटरेक्शन। वो लोग जब आपस में मिलते हैं तो क्या होगा, जरूरी नहीं कि रिएक्शन ही कर जाए, कुछ और इफेक्ट्स भी आ सकते हैं, है ना। ये मैंने शायद पता नहीं तुम्हारे फर्स्ट ईयर में है कि सेकंड ईयर में है, आइडिया नहीं आ रहा। तो उसमें हम जैसे एक छोटी सी बात बताऊं, हम लोग कुछ दवाइयों को कुछ, आ, कुछ खाने से, कुछ कई बार कुछ फैटी खाने को हम लोग कुछ दवाइयों के साथ खाने के लिए मना करते हैं। क्यों? उससे क्या होता है, फैटी जो उसके अंदर फैट होता है, दवाई के एब्जॉर्प्शन अच्छी तरीके से वो दवा हमारी बॉडी में एब्जॉर्ब नहीं हो पाती है, तो उसका इफेक्ट कम आता है। तो रिएक्शन तो नहीं किया, लेकिन उसने उसके ऊपर असर डाला, इंटरेक्ट कर गई उसके साथ। तो दिस इज द इंटरेक्शन। कई बार कुछ खाने की वजह से क्या होता है, हमारी कुछ दवाइयां प्रॉपर काम नहीं करती या कुछ काम ज्यादा कर जाएंगी, तो वो जो इंटरेक्ट हुआ है वही यहां सारी बातें करनी है हमको। तो आओ देखते हैं। When a food affect medications in the body, जब कोई खाना दवाइयों को हमारी बॉडी पे असर डालता है, यानी कि when a food affect medications in the body, कोई खाना जो दवाई हमारी बॉडी में गई है उसके ऊपर असर डालता है, this is called food drug interaction है, it is not a reaction. Clear है? Food can prevent medicine from working the way it should. Food रोकता है दवाइयों को काम करने के लिए, working the way it should, जिस वे में दवाई को काम करना चाहिए उस वे में कई बार खाना उसको काम करने नहीं देता है, ठीक है। And can cause medicinal side effect to become better और वर्स, और कई बार साइड इफेक्ट होते हैं अच्छे और बुरे, और cause new side effect to occur, और कई बार कुछ अलग ही तरह का साइड इफेक्ट होता है। Drug can also change the way the body use food, है ना, ड्रग भी तरीके को बदल सकता हो सकता है ड्रग खाने की वजह से खाना अच्छे से ना पचे, ऐसा भी हो सकता है। तो इंटरेक्शन है ये, ठीक है ना, कि खाना खाने की वजह से दवाई के ऊपर क्या असर हो गया, दवाई खाने की वजह से खाने के ऊपर क्या असर हो गया। इसीलिए एक्चुअल क्या होता है, तुम लोग जब दवाई लेने जाते होगे तो डॉक्टर हमेशा कहता है कि खाना खाने के बाद दवाई खा लेना, ठीक है, उससे क्या रहता है पेशेंट को याद रहता है। बट रियल में क्या है, एक्चुअल में अगर सही जो प्रॉपर तरीका आता है, खाना खाने के कम से कम पौन घंटे बाद, एक घंटे बाद दवाई खाई जाए तो जो ज़्यादा बेटर रहता है। हम लोग खाना खा चुके होते हैं, वो जा चुका होता है नीचे तक, उसके बाद फिर हम दवाई खाते हैं तो वो ज़्यादा अच्छा इफेक्ट करता है। तो अब कुछ एग्जाम्पल है मेरे पास, इन्हीं एग्जाम्पल्स को तुम लोगों को क्या कर लेने, इनमें कुछ गिने चुने एग्जाम्पल है जो मैं यहाँ टिक मार रहा हूँ, उनको पक्का याद करेंगे। जैसे कि पढ़ता चल रहा हूँ, जैसे कि एक बड़ा सिंपल सा एग्जाम्पल है, एस्प्रिन को दूध के साथ मत लो, हमारा पेट अपसेट हो सकता है, मतलब लूज मोशन वगैरह हो सकते हैं, ठीक है। दूसरा आते हैं टेट्रासाइक्लिन और calcium food, reduced absorption of drug, बड़ा ही कॉमन एग्जांपल पूछा जाता है, ठीक है। वारफेरिन, विटामिन के को साथ साथ नहीं लेना चाहिए, ये ड्रग को अफेक्ट करता है। फिर आ जाए अगर हम लोग कैफीन, चाय और खाना, रैपिड हार्ट बीट, हार्ट बीट तेज हो सकती है ना, यानी कैफीन यानी कॉफी और खाने को अगर साथ साथ लेते हो तो हार्ट बीट क्या हो सकती है, तेज हो सकती है। तो कॉफी तो खैर कैफीन कई बार अलग से भी आता है, ठीक है। तो एसिटामिनोफेन, कहीं ना कहीं ये क्या हो गया, एसिटामिनोफेन, ठीक है ना, ये क्या आ गया, कहीं वो आ गया अपना पैरासीटामोल वाला कहानी आ गई। ये क्या कर सकता है, लीवर डैमेज कर सकता है। अब डिजॉक्सिन, ओटमील और आगे आ जाए सिलिकॉक्सिब मिल्क या मिल्क वाला एक ये याद कर लेंगे, लेकिन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। नेप्रोक्सेन, ठीक है, fatty food upset the stomach. तो ये कुछ बातें बताई जा रही हैं कई बार कि कुछ खास खाने को हमें नहीं अवॉइड करना है, नहीं लेना है। क्लियर है बातें। अब बिसफॉस्फोनेट्स, एनी ड्रग, इसको किसी भी ड्रग के साथ ले लेंगे तो इफेक्टिवनेस ऑफ ड्रग कम हो जाती है। बेंजोडाइजेपिन्स को ग्रेप फ्रूट के साथ ले लेंगे तो क्या हो जाएगा, inhibit enzyme involve in the drug, जो एंजाइम होता है उसके ऊपर फर्क पड़ जाता है, ठीक है। तो बेंजोडाइजेपिन का जो मेटाबॉलिज्म है, तो ये कुछ खास खास में मैं रेड रेड से टिक किया है, ये तो पक्के याद कर लोगे, ठीक है, कि किसको खाने से क्या इफेक्ट हो रहा है। अब देखो जैसे कि फूड है मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट, मेडिसिन कौन सी है, सिप्रोफ्लॉक्सासिन। अब ये तो सिप्रोफ्लॉक्सासिन सबको पता, कॉमन मेडिसिन है, levofloxacin. Type of effect, calcium in milk bind with this drug inhibiting the absorption of the drug as well as calcium. Calcium के एब्जॉर्प्शन को और ड्रग के एब्जॉर्प्शन को वो क्या करेगा, अफेक्ट करेगा। इसीलिए एडमिनिस्टर टू आवर बिफोर और टू आवर आफ्टर मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट। इसीलिए इन दवाइयों को, ये मेडिसिन है, इन दवाइयों को दूध से दो घंटे पहले दो घंटे बाद में लेना है, ठीक है। अब आ जाओ, मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट हो गए। अब देखो अपने कॉमन कॉमन ले लो, बनाना और ऑरेंज। डायूरेटिक्स पता है हम सबको, अब डायूरेटिक्स क्या होते हैं, ठीक है ना, जो जो हमको पता है लगभग है सारी चीजें डिस्कस जो कर रखी है। एंटी डायबिटिक ड्रग्स हैं, किसके साथ नहीं लेना है, food that raise blood sugar such as sweet, refined flour, aged cheese, fava beans, yeast extract, ठीक है। तो ये इतना थोड़ा सा क्या है, यहाँ कॉमन फूड नहीं रहे, बनाना वाला आ गया, मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट आ गया, जो बड़े कॉमन कॉमन से अपने, उनको हमें यहाँ पे क्या कर लेना है, जैसे कार्डियक ग्लाइकोसाइड्स आ गए, तो जो बड़े ही कॉमन कॉमन से हैं उनको हमें याद कर लेना है। वैसे यहाँ पे सारे के सारे जो है खास खास ही दिए हैं मैंने, लेकिन उसके बाद भी जो कुछ बड़े कॉमन कॉमन से हैं, मिल्क वाला तो पक्का याद कर लेना है, ठीक है। और देखो बता दूं, डाययूरेटिक्स वाला आ गया अपने पास, और, और, और यहाँ पे बता दूं मैं, हम्म, ठीक है, ये काफ़ी सारी दवाइयाँ हैं, एंटी डायबिटिक ड्रग, सल्फोनिल यूरियाज आ गए, इसको हमें किसके साथ नहीं लेना है, जो ब्लड का शुगर लेवल बढ़ा देते हैं। एंटी ट्यूबरक्लोसिस रिफैम्पिसिन, जो टीबी की दवाइयां हैं, ठीक है ना। रेगुलर मील और स्नैक, तो ये कह रहा है इसको जो रेगुलर मील और स्नैक के साथ नहीं करना, अवॉइड करना, delays the decrease the absorption of drug. इससे क्या होता है, एब्जॉर्प्शन ऑफ ड्रग डिले होता है। कारण भी बता रहा है, एडमिनिस्टर 1 आवर बिफोर और 2 आवर आफ्टर। पूरा पूरा पढ़ना तब चीजें समझ में आएगी। जैसे एंटीडायबिटिक में क्या है, reduce control of blood sugar, control of blood sugar reduce हो सकता है, ठीक है। अब थायराइड सप्लीमेंट्स, जब थायराइड खाते हैं, थायराइड के सप्लीमेंट्स खाते हैं, ठीक है ना, उसमें हमें क्या नहीं लेना है, सोयाबीन, अ, सोयाबीन फॉर्मूला नहीं लेना है। क्या करेगा, डिक्रीज एब्जॉर्प्शन। तो जनरली क्या होता है, एब्जॉर्प्शन वगैरह डिक्रीज हो जाते हैं। तो बात समझ में आई ये क्या है। अब यहां पर क्या आ गया, ये देखो ब्रोंकोडायलेटर, जो खांसी वगैरह, respiratory medications, high carbohydrate meal नहीं लेना, यानी कि जो रेस्पिरेटरी जो, आ, खाने के लिए जो रेस्पिरेशन में हम लोग दवाई लेते हैं अपने चेस्ट लंग्स के लिए, हाई कार्बोहाइड्रेट मील, बहुत ज्यादा रोटी खाने के बाद या रोटी खा ली तो नहीं लेना चाहिए, ठीक है। हाई फैट मील, देखो फैट वाला नहीं लेना है जब ब्रोंकोडायलेटर इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी कि जब सिरप वगैरह पी रहे हैं तो घी वाला खाना नहीं खाना चाहिए, ठीक है। तो ये इस तरीके से कुछ इफेक्ट्स हैं जो तुम लोगों को याद करने हैं, कॉमन कॉमन से हैं। यही अपना क्या है, food druginteraction है, जिसमें हमें कुछ खास खास फूड और उनके इंटरेक्शन को हमें याद कर लेना है। क्लियर है? डेफिनेशन तो याद करनी करनी है। बात समझ में आई? ओके, तो ये लेक्चर हमारा यहां पर खत्म हो जाता है। और <clears throat> इसको मैंने बताया सिंपल चैप्टर लेक्चर था, लेकिन कुछ खास खास एग्जांपल यहाँ पे तुमको क्या करना है, याद करने हैं और लर्न करना है, और डेफिनेशन तो सबकी पढ़नी पढ़नी है, ठीक है। उसके बाद ये अपना ऐप mind nurture जो कि गूगल प्ले पे अब अवेलेबल है और तुम लोग इसका यूज कर सकते हो, ठीक है। उसके अलावा नोट्स वगैरह मैं हमेशा बता देता हूं, डिस्क्रिप्शन के लिंक में जो यूट्यूब का चैनल है मेरा, उसमें हमेशा हर किसी टॉपिक के नोट्स में देके रखता हूं। उसके अलावा जो एक्स्ट्रा प्रैक्टिस करनी है या कुछ जो एक्स्ट्रा बातें हैं जो मैंने यहाँ लिखी हुई हैं और कोई प्रॉब्लम है तो वो मेरे को कॉल करें और अपने प्रॉब्लम का सोल्यूशन लें। क्लियर है? और उसके अलावा गुड रिवाइज करना है, ठीक है, पढ़ना है और रिवाइज करना है, ठीक है, और डरना बिल्कुल नहीं है। ओके, तो पढ़ोगे ना, रिवाइज करोगे, गुड, ऑल द बेस्ट।